Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका है फिफ्टीन। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं आपके जितने भी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की। लॉन्ग क्वेश्चन हमने सब कर लिए हैं जिसके बारे में हमने एक एक करके डिस्कस किया। अगर आपने नहीं देखे तो पहले आप लॉन्ग क्वेश्चन देखिए, उसके बाद आपको ये शॉर्ट क्वेश्चन सभी आसानी से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन की। क्या कह रहा है? कह रहा है बंध क्रम के आधार पर, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर के आधार पर। किसके आधार पर आपको बताना है? बॉन्ड ऑर्डर के आधार पर स्पष्ट कीजिए कि निम्न में से कौन सी स्पीसीज, ठीक है, कौन सी स्पीसीज या कौन सा अणु या कौन सा मॉलिक्यूल, ठीक है, स्थायी है। कैसा है आपका? स्थायी है, यानी कि स्टेबल है, ठीक है। तो ये आपको बताना है, ठीक है। On the basis of the bond order predict which of the following species is most stable, ठीक है। कैसी है सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सी है? वो मॉलिक्यूल आपको कौन कौन से दे रखे हैं? ये दे रखा है आपको एक O two minus, क्या दे रखा है आपको? O two minus, O two और एन ई टू प्लस, ठीक है। O two minus, O two minus दे रखा है आपको, केवल O two दे रखा है और आपको दे रखा है एन ई टू प्लस, ये आपको दे रखे हैं। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जो है स्टेबल है, कौन सा स्टेबल है यानी कि अधिक स्थायी है, कौन सा स्थायी है इनमें से ये आपको बताना है, ठीक है। किसके आधार पर? बंध क्रम के आधार पर, ठीक। चलिए हम बात करते हैं। कह प्रत्येक स्पीसीज यानी कि प्रत्येक मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा उनके संगत आणविक आणविक ऑर्बिटल विन्यास क्रमशः निम्नवत है। प्रत्येक स्पीसीज जैसे O two minus हो गया, O two हो गया, एन ई टू प्लस हो गया, इनमें जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और जो आणविक ऑर्बिटल का विन्यास है वो कैसा आपको नीचे दे रखा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन और उसका आणविक ऑर्बिटल नीचे आपको दे रखा है। इसी के आधार पर हम बताएंगे कि इनमें से कौन सा जो है वो मोस्ट स्टेबल है यानी कि सबसे ज़्यादा स्थायी है। स्पीसीज दे रखा है आपको, इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपको दे रखी है और क्या दे रखा है आपको एम कॉन्फ़िगरेशन यानी कि आणविक ऑर्बिटल विन्यास दे रखा है और क्या दे रखा है यहाँ पर आपको बॉन्ड ऑर्डर मिल जाएगा, ठीक है, बंध क्रम मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? बंध क्रम, जिसके आधार पर हमें ये बताना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें स्पीसीज की, किसकी? O two minus ले लो, क्या ले लो? O two minus, ठीक है। तो O two minus में हम हम जानते हैं कि O में हमारे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? O two में, O two में होते हैं आपके सोलह इलेक्ट्रॉन, ठीक है। O two minus में कितने हो जाएंगे? O two minus में आपका एक इलेक्ट्रॉन और बढ़ जाएगा, सोलह प्लस एक बराबर कितने हो जाएंगे? सत्रह। तो यहाँ पर O two minus में आपको कितने इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं? सत्रह इलेक्ट्रॉन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसका जब आणविक आणविक ऑर्बिटल विन्यास भरोगे आप तो किस तरह से आ जाएगा? Sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two और sigma two P Z square, pi two P X square, pi two P Y square, sigma two P X square और सिग्मा टू पी वाई। तो देख लो यहाँ कितना होगा, दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह दो सोलह और एक यहाँ पर, यहाँ पर कितना होगा आपका एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका।
आणविक ऑर्बिटल विन्यास, ठीक है, किसका, O two minus का। अब देखिए बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए आपके पास फार्मूला होता है, बॉन्ड ऑर्डर का फार्मूला होता है आपके पास N B minus N A upon two, ठीक है, क्या होता है, N B minus N A upon two, यानी कि बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन माइनस एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन को हम दो से भाग कर देते हैं। तो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन हम होते हैं हमारे जिन पे स्टार नहीं लगा होता है, ठीक है, तो दो ये हो जाएंगे, दो ये हो जाएंगे आपके चार, और दो ये हो जाएंगे छः, और दो ये आठ, और दो ये आपके कितने हो गए दस। तो दस आपके कितने हो गए एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, ठीक है। एंटी बॉन्डिंग की बात करें तो जिन पे स्टार लगा रहता है, दो ये हो जाए हो गए आपके, ठीक, दो ये हो गए चार, और दो ये हो गए आपके छः, और एक ये हो गया आपका, ठीक है, कितने हो गए सात। तो दस माइनस सात बटे दो, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर आपका आ जाएगा तीन, कितना आ जाएगा तीन, दो से भाग कर दो, कितना आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव, कितना आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में आपको कितना मिल जाएगा वन पॉइंट फाइव का जो है बॉन्ड बॉन्ड मिल जाएगा, ठीक है। इतना बंधक्रम होगा कि इसके बीच में ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में, ठीक है, वो भी एक पे आपका माइनस का होगा जब, ठीक। तो दूसरे पे दूसरे की अगर हम बात करें O two molecule की, ठीक है, O2 स्पीसीज की, तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं आपके सोलह इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसको हम आणविक ऑर्बिटल विन्यास इस तरह से लिखते हैं, sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, और ये हो जाएगा आपका sigma two P Z square, sigma two P X square, sigma two P Y square, sigma और pi star sorry pi two P X square, pi two P Y square, pi star two P X square और pi star two P by one, ठीक। तो देख लेते हैं हो गया क्या, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह दो सोलह और एक सत्रह, तो यहाँ पर आपका एक इलेक्ट्रॉन होगा, यहाँ पर कितना होगा आपका एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, यहाँ पर आपका एक और एक आपका यहाँ पर, ठीक। अब देखो सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसकी बॉन्डिंग की, ठीक है, बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है और एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन, तो हम बॉन्डिंग वाले इलेक्ट्रॉन गिनेंगे, ठीक है, जिन पे स्टार ना लगा हो, तो बॉन्डिंग में आपके दो ये आ जाएंगे, दो ये आ जाएंगे चार, और दो ये आ जाएंगे आपके छः, और दो ये आ जाएंगे आठ, और दो ये आ जाएंगे आपके कितने हो गए दस हो गए आपके बॉन्डिंग के, ठीक है। एंटी बॉन्डिंग की बात करें तो आपके दो ये आ जाएंगे और दो ये आ जाएंगे, कितने हो गए चार, और एक ये आ जाएगा पाँच, और एक ये आ जाएगा कितने हो गए छः, ठीक, कितने हो गए आपके छः। तो दस माइनस छः बराबर कितना हो जाता है आपका चार बटे दो बराबर कितना आ जाएगा आपका दो, ठीक। तो हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है, ऑक्सीजन का हमारा जो मॉलिक्यूल है इसमें क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड आ जाएगा, किस क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड आ जाएगा, जो कि O two minus से आपका अधिक बॉन्ड है, ठीक है। अब हम इसमें एनी वाले में और देख लेते हैं ये क्या कह रहा है।
एनी नेक्स्ट स्पीसीज है आपकी N E two plus, N E two plus. तो एन ई टू प्लस की अगर हम बात करें, एन ई का इलेक्ट्रॉनिक एन ई जो होता है उनका परमाणु क्रमांक कितना होगा आपका बीस, ठीक। तो यहाँ पर देख लीजिए आपका बीस में से एक इस पे प्लस का है तो एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया, ठीक है। बीस माइनस एक कर दिया, बीस माइनस एक बराबर कितना आ गया आपका उन्नीस आ गया। तो उन्नीस का जब आप आणविक ऑर्बिटल विन्यास भरोगे तो किस तरह से आएगा आपका sigma one S two, sigma star one S two और sigma two S two, sigma star two S two और sigma two P Z square, pi two P X square, pi two P Y square, sigma pi star two P X square, pi star two P Y और pi star two P Z. तो pi star two P Y और जेड में कितने आपके इलेक्ट्रॉन आएंगे, देखो दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह सोलह और आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा स्टार और यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा एक आ जाएगा, ठीक है। तो ये आएगा आपका आणविक ऑर्बिटल विन्यास। तो सबसे पहले हम बात करें कि इसमें आपके बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हैं और एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर निकाल लो, N B minus N A, यहाँ पर बी बी और यहाँ पर क्या आ जाएगा ए आ जाएगा। तो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन हम गिनते हैं तो कितने आ जाएंगे दो और दो आपके चार और दो ये आपके कितने हो गए छः और दो आपके ये कितने हो गए आठ और दो आपके ये कितने हो गए दस। तो बी के इलेक्ट्रॉन आपके कितने आ जाएंगे दस इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है। अब एक ही बात करेंगे एंटी बॉन्डिंग की, तो इसमें कितने आ जाएंगे आपके दो इलेक्ट्रॉन ये और दो ये कितने हो गए चार, ठीक, और दो आपके ये छः और दो आपके ये आठ और एक आपका ये कितने हो गए नौ। तो एंटी बॉन्डिंग के आपके कितने आ गए नौ इलेक्ट्रॉन आ गए। तो दस माइनस नौ बटे के दस माइनस नौ बटे दो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा वन बटे टू। तो जब इसको भाग करोगे तो कितना आ जाएगा पॉइंट फाइव। तो हम कह सकते हैं यानी कि जो एन ई टू प्लस होगा, एन ई टू प्लस होगा, इसके बीच में आपका कितना बॉन्ड बॉन्ड आएगा आधा आएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा आधा आ जाएगा। तो अब देखो जो हमने O टू माइनस पढ़ा था, ठीक है, O टू माइनस पढ़ा था, इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना था आपका पॉइंट फाइव और O टू वाले में आपका कितना था टू और एन ई टू प्लस वाले में आपका कितना आ गया, इसमें आ गया आपका जीरो पॉइंट फाइव। तो इनमें आपको कौन सा स्टेबल दिख रहा है ये आपको बताना है, ठीक है, ये आपको बताना है। अब देखो इन तीनों में कह रहा हम जानते हैं जिस स्पीसीज का बंध क्रम उच्च होता है वह स्पीसीज अधिक स्थायी होती है, यानी कि किसी भी कोई भी मॉलिक्यूल जिसका जो बॉन्ड ऑर्डर है वो जितना ज़्यादा होगा वह उतनी ही ज़्यादा अधिक स्थायी होगी। तो देखो ज़्यादा किसमें, ऑक्सीजन वाले में ज़्यादा है, तो हम कह सकते हैं कैसा होगा, स्टेबल होगा, ठीक है, स्टेबल अधिक होगा। कौन सा, ऑक्सीजन आपका मॉलिक्यूल, ठीक है, होता है। अतः O2 उपरोक्त समस्त स्पीसीज में स्थायी स्पीसीज है। We know that More bond order more stable, ठीक है, जो जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा, यानी कि उतना ही ज़्यादा स्थायी होगा। तो हम इसमें आपका कौन सा स्थायी हो जाएगा, इसमें आपका जो है ऑक्सीजन वाला स्थायी हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन वाला क्या हो जाएगा आपका स्थायी हो जाएगा। इसके बाद आपका क्या आ जाएगा, ओ टू माइनस, क्या आ जाएगा O two minus, and then आपका क्या आ जाएगा एन ई टू, ये प्लस का आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा आपका स्टेबिलिटी का ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को पहले सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, उसके साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी तैयारी अच्छे से चलती रहे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। साथ ही साथ बताना चाहूँगा, अगर आपको इसका पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, अगर आपको इसका पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको मतलब पढ़ के अपनी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys.